हेलो एवरीवन, आज आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल सॉल्यूशन प्रोग्रेस में। तो आज हम करेंगे current affairs. चलिए स्टार्ट करते हैं। Saudi Iran normalise challenge in West Asia. ठीक है, तो ये बात चल रही है सऊदी और ईरान के बारे में। March 10 2023 Saudi Arabia and Iran अपने सिक्योरिटी एडवाइज़र के थ्रू चाइना के मध्यस्थ में अपनी डिप्लोमेटिक टाइज में रिस्टेब्लिश्ड कर दिया। यह बोला they will be respect other sovereignty and maintain non interference in the others domestic affair. मतलब सिंपल दोनों ने क्या बोला, अपने इंटरनेशनल मैटर्स होंगे उसके अंदर एक दूसरे को हस्तक्षेप नहीं करेंगे। जो भी इनके अपने इंटरनेशनल मैटर होंगे वो एक दूसरे को हस्तक्षेप नहीं करेंगे, डिस्टर्बेंस नहीं करेंगे। जो एग्रीमेंट था, है ना, ये इस तरीके का एग्रीमेंट हुआ इनके बीच में, सऊदी अरब और ईरान के बीच में। एक वर्ड होता है डिटेंट, डिटेंटी। इसके अंदर दो पुराने एग्रीमेंट है, जैसे सिक्योरिटी कॉपरेशन एग्रीमेंट्स जो 2001 के अंदर साइन हुआ था और एक 1998 में जो economics, technical, scientifics and culture ties था, इससे रिलेटेड एग्रीमेंट साइन हुए थे। ये दो तरीके के एग्रीमेंट साइन हुए थे। नंबर एक security cooperation agreement, number second economics, technical, scientifics and culture ties. तो ये दोनों जो एग्रीमेंट हुए थे, साइन हुए थे, उस एग्रीमेंट को भी उन्होंने फाइनलाइज कर लिया। इन दोनों को भी मतलब इन, इन दोनों को भी फाइनलाइज कर लिया इन दोनों देशों ने आपस में। This agreement and seven years of diplomatics stand between two Gulf countries. तो ईरान और सऊदी अरब के बीच में, इन दोनों के बीच में जो समझौता कराया वो चाइना ने कराया है, ठीक है। नहीं तो दोनों के अंदर मतलब बहुत ज़्यादा लड़ाई थी, बहुत ज़्यादा विवाद था, लेकिन बीच में चाइना ने पढ़कर इन दोनों के अंदर समझौता करा दिया, ईरान के अंदर और ईरान और सऊदी अरब ने। अब इन दोनों में समझौता हुआ, भाई हम एक दूसरे के इंटर इंटरनल चीज़ों पर ध्यान नहीं देंगे, यानी कि विवाद नहीं होना चाहिए अब। और जो पुराने एग्रीमेंट रुके हुए थे कुछ, उन पर भी समझौता किया गया ईरान और सऊदी अरेबिया, ठीक है। यह चाइना ने डील साइन करी है। सबसे ज़्यादा गौर देने वाली बात इन तीनों देशों के लिए है, इंडिया के लिए, यूएसए के लिए, इसराइल के लिए, तीनों अलग अलग साइड हैं। इस डील के बारे में और बताते हैं, ठीक है, इस डील के बारे में बताते हैं आपको। ईरान और सऊदी अरब ने यह एक्सेप्ट किया है कि एक दूसरे के साथ डिप्लोमेटिक टाइज इस्टेब्लिश्ड करेंगे। डिप्लोमेटिक टाइज का मतलब क्या होता है?
इसका मतलब होता है हमारे दूतावास आपके देश में होंगे और आपके देश के दूतावास हमारे देश में होंगे। इसकी वजह से क्या होता है? इसकी वजह से ये होता है कि आपस में एक दूसरे से इंटरेक्शन बढ़ता है। इसके साथ साथ इन्होंने ये बोला, चाहे वे इकोनॉमिक्स हो, ट्रेड हो, कल्चर हो, इनके अंदर भी ईरान और सऊदी अरब एक साथ ग्रो करने करने की कोशिश करेंगे। एक दूसरे की सॉवरेनिटी और एक दूसरे के इंटरनल अफेयर के अंदर हस्तक्षेप नहीं करेंगे। ईरान और सऊदी अरब अरब के बीच ये जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, ये एक रिलीजस रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट भी है। ये कॉन्फ्लिक्ट जियोपॉलिटिकल पार्ट का भी हिस्सा है। ये कॉन्फ्लिक्ट एक तरीके से रिलीजियस कोल्ड वार भी है है ना? यानी कि रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट भी है, जियोपॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट भी है और रिलीजन कोल्ड वार भी है और रीजनल कोल्ड वार है, सॉरी, है ना, रीजनल कोल्ड वार। ये कॉन्फ्लिक्ट रिसोर्स के साथ साथ भी जुड़ा हुआ है। ईरान के अंदर आपको शिया कम्युनिटी देखने के लिए मिल जाएगी और सऊदी अरब में सुन्नी कम्युनिटी देखने को मिलेगी। जियो पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट भी, भी है क्योंकि जब हम लोग वेस्ट एशिया के बारे में बात करते हैं तो वेस्ट एशिया की तीन बड़ी ताकत हैं। कौन कौन सी हैं? ईरान, सऊदी अरेबिया और इसराइल। इन तीनों के अराउंड पूरा का पूरा वेस्ट एशिया घूमता है। मोस्ट ऑफ कंट्रीज सब इस्लामिक हैं, तो इसराइल का इतना बड़ा पावर सेंटर नहीं बन पाया है ना, तो यानी कि इसराइल इतना बड़ा पावर सेंटर नहीं बन पाया। Israel is the power center because is the support United State of America. Iran और सऊदी के बीच कॉन्फ्लिक्ट है, है ना, यानी कि इनके बीच कॉन्फ्लिक्ट चलता रहा था अभी तक, तो वो लगातार चलता ही रहा। और जियोपॉलिटिकल जो सिचुएशन है इन दोनों देशों के बीच में वो इतनी ज़्यादा खतरनाक है कि सऊदी अरेबिया को यूएसए ने सपोर्ट किया, ईरान ने यमन के अंदर जो हौदी हैं, हौदी नाम की एक कम्युनिटी है यमन के अंदर, इनको सपोर्ट करके सऊदी अरब के अंदर अटैक कराने की भी कोशिश करी। जैसे जैसे यूएसए और ईरान के रिलेशन चेंज होते रहे, उनका इम्पैक्ट ईरान और सऊदी अरब के रिलेशन पर भी पड़ता रहा। बेसिकली ईरान और सऊदी अरेबिया का रिलेशन कभी था ही नहीं। It is a relation between United State of America and Iran. अब जब 2015 के अंदर ईरान डील साइन की गई, ठीक है, तो ये 2015 में ईरान न्यूक्लियर डील एक साइन हुई थी, उसमें था क्या, और उस समय ईरान जो है बहुत सारा यूरेनियम इंटेचमेंट कर रहा था। एंटेचमेंट का मतलब यह है कि उस समय यूरेनि यूरेनियम को जो है वो अपग्रेड कर रहा था।
जैसे मतलब कोई नॉर्मल यूरेनियम था उसे अपग्रेड किया जा रहा था उस टाइम पर, जिससे कि उसे वेपनीज वेपर्स वेपनर्स जो होते हैं उसके पर्पज़ से इस्तेमाल किया जा सके। जैसे मान लो गोला बारूद, यानी कि न्यूक्लियर वेपन्स बनाने के लिए उसका इस्तेमाल किया जा रहा था, जिससे कि उसका इस्तेमाल गोला बारूद बनाने के लिए, है ना, ऐसे वेपन्स बनाने के लिए किया जा रहा था। अब क्या हुआ, पी फाइव कंट्रीज़ प्लस उनके साथ जर्मनी, जर्मन मिलकर उनके ऊपर कुछ सेंसस लगाए, है ना, जो मतलब बहुत ज़्यादा सेंसस वगैरह लगे हुए थे, उसे भी थोड़ा सा लगाकर फिर थोड़ा सा कम किया गया। फिर 2018 में यूएसए यूएसए ने यहाँ से अपनी जो मेंबरशिप थी उसे आउट कर लिया, यानी कि वहाँ से कैंसिल कर दिया। और जबकि जो उसके ऊपर ईरान के ऊपर सेंसस लगे हुए थे, जब देखा गया तो वो ऐसा कुछ नहीं कर रहा था, बल्कि यूएसए को अपना ऑयल बिजनेस बढ़ाना था, ठीक है, जिससे कि उसने एक तरीके का झूठा नाम लगाया ईरान के ऊपर और उसे गलत गलत साबित करने की कोशिश की गई। अब ईरान जो है बड़े बड़े देश को जो तेल था वो बहुत सस्ते में दे रहा था, जिसकी वजह से इसका इम्पैक्ट पड़ रहा था अमेरिका को, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। इसी वजह से यूएसए ने ईरान के ऊपर एक इल्ज़ाम लगाकर अपने आप को बाहर कर लिया।